शीघ्र विवाह के लिए करें ये खास उपाय। सोमवार के दिन शिवलिंग पर 108 दाने चावल के, साबुत चावल के दाने चढ़ाने हैं और साथ में ही आपको दूध का एक लोटा या दूध से भरा हुआ कोई जल भी चढ़ाना है। तो इससे भी शिव भगवान प्रसन्न होते हैं और विवाह की मनोकामना शीघ्र पूर्ण होती है। इसके साथ ही अगर आप श्री राम लिखकर बेलपत्र पर पाँच या सात या ग्यारह बेलपत्र चढ़ाएँ तो उससे भी शिव भगवान प्रसन्न होते हैं, जो कि विवाह में होने वाले विलंब को दूर करते हैं, जिससे कि आपकी शादी में आने वाली रुकावटें दूर हो जाती हैं। आप इसे कम से कम पाँच या सात सोमवार तक करें लगातार। इससे आपकी मनोवांछित फल की प्राप्ति होगी, जैसा भी आप चाहते हैं शीघ्र विवाह हो जाएगा। और आप शीघ्र विवाह के लिए माँ पार्वती पर भगवान शिव के मंदिर में जाकर, जहाँ पर शिव परिवार हो, वहाँ माता पार्वती के पांच श्रृंगार की वस्तुएं चढ़ाएं। कम से कम पाँच हो, इससे ज़्यादा तो चाहे हो, लेकिन कम से कम पाँच होनी चाहिए। और मन में अपनी इच्छा रखनी चाहिए कि हमारा विवाह में होने वाला विलंब है उसे दूर करें और शीघ्र विवाह हो जाए। तो ये भी बहुत ही अच्छा उपाय है, आप इसे भी करेंगे तो आपके विवाह के लिए संजोग खुलेंगे। तो आप इसे भी ज़रूर कर सकते हैं, जिनका विवाह होने में विलंब हो रहा है, जिनका देर से हो रहा है, तो वो लोग वो ये उपाय कर सकते हैं। अगर आपके विवाह में विलंब हो रहा है तो एक आप ये भी उपाय कर सकते हैं कि आप पाँच, सात या ग्यारह पताशे जो मिलते हैं सफ़ेद रंग के, वो शिवलिंग पर चढ़ाएं। उससे भी जो है शिव भगवान प्रसन्न होते हैं, विवाह में होने वाले विलंब को दूर करते हैं। और आप एक लोटा लेकर उसमें सफ़ेद फूल, सफ़ेद चावल और आप उसमें थोड़ा सा मिश्री के दाने डालकर उसे शिवलिंग पर चढ़ाएं। इससे भी भगवान शिव प्रसन्न होते हैं और विवाह में होने वाला विलंब को दूर करते हैं। तो ये कुछ उपाय मैंने आपको बताए हैं, आप इनमें से कोई भी उपाय कर सकते हैं ताकि आप में के विवाह में होने वाले विलंब को दूर हो सके और आपका शीघ्र विवाह हो सके। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए। ये बहुत ही सरल से उपाय हैं, आप इन्हें ज़रूर कीजिए। Thank you.